हिंदुवादी नेता कमलेश दीवारी हत्यकान का मामला अभी तक शांत नहीं हुआ है ऐसे में एक और हिंदुवादी संकटन से जुड़े नेता को जान से मारने की धमकी मिली है विश्वा सनातन नाम के संकटन से जुड़े हिंदुवादी नेता उबदेश राना को पिछले कुछ दिनों से एक के बाद एक विदेशी नमरों से फॉन कॉल आ रहे है और उबदेश राना को जान से मारने की धमकी दी जा रही है उबदेश सनातन धर्म में राष्ट्रे प्रचारक है और अपने बायानों को लेकर विवादों में भी गिरे रहते है उबदेश राना को कॉल के साथ उनके साथियों को धमकी बरे मैसेज भी आ रहे है और सभी नमबर विदेश के बताए जा रहे है अबदेश ने इस मामले में एंदबाद, भरूज और गोधरा में एफायर भी दर्च करवाई है अबदेश राना ने कहा कि कमलेश दिवारी के हत्या के बाद उन्हें लगातार जान से मारने की दमकी बरे कॉल आ रहे है और इस मुद्रे को लेकर उन्होंने गुजरात के ग्रीमंत्री प्रदीप सी जड़ेजा से भी मुलाकात की है हम तरह से मातर दस मिनट की दूरी पर है और जो तो हिंदुत का ये एजेंडा लेकर चल रहा है अब देख हम क्या करते हैं इतनी कोलिया मारेंगे कि तु याद रखेगा ऐसी ऐसी बाते मुझे बोली गई है कमलेस्तिवादी जी के जो मडर के बाद मुझे कंटिन्यू थैटिंग्स हो रही है उसके लिए मैं हर्जे के बोल चुका हूं ग्रहमंत्री जी से मैं परसों मिला था सामकों से मुलाकात हुई थी उन्हें भी जांच के आधिस दिये इसके बाद सूरत पुलिस भी जांच कर देंगे उत्रे साथ चलता है सभी को मार देंगे इसमें कोही भी यह सारा पर किरिया चल रही है काफी टैंच से उब्देश राना को मिल रहे दंकी बरे फॉन कॉल को लेकर पुलीस ने फिलहाल मामला दर्च कर लिया है इस मामले में फिलहाल पुलीस ने तैकिकाच शुरू कर दी है और आगे की चानबीन की जा रही है कि कुलीस ने झानबी पुलीस ने तैकिकाच शुरू कर दोरू कर दो यहालों।